आज हम देखेंगे और एक ऐसी कंपनी जिसमें आप अपना Investment कर सकते हैं और उस कंपनी के प्रॉफिट के साथ अपना भी प्रॉफिट कर सकते हैं, कंपनी में प्रॉफिट में अपना भी हिस्सा बना सकते हैं। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो इस कंपनी का जो अभी का प्राइस है वो चल रहा है फोर फोर्टी सिक्स रुपीज़, जो आज का करंट मार्केट प्राइस है। एक कोविड के फॉल में कंपनी नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक गिर चुकी थी और अभी देखें तो ये मंथली कैंडल है और कंपनी एकदम सुपर अप ट्रेंडिंग मूड में कंपनी कंटिन्यू ट्रेड कर रही है। उसके बाद देखें वीकली बेसिस पे, तो वीकली बेसिस पे कंटिन्यू कंपनी अप ट्रेंडिंग है। ये देख सकते हैं किस तरीके से ईएमएस को रिस्पेक्ट देते हुए कंपनी कंटिन्यू ऊपर की तरफ ट्रेड कर रही है। डेली चार्ट्स में देखें तो डेली चार्ट्स में भी काफ़ी अप ट्रेंडिंग मूव है। आज देखें तो आज 1.41% गिरा हुआ है। वॉल्यूम भी हम लोग चेक कर सकते हैं कितने बेहतर वॉल्यूम के साथ कंपनी ऊपर सस्टेन कर रही है। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि अच्छे वॉल्यूम के साथ अगर बाइंग आ रही है, मतलब कंपनी में स्ट्रेंथ बना हुआ है, लोग इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं। और कंपनी ऑलरेडी सौ रुपये से साढ़े चार सौ रुपये हो चुकी है, मतलब कंपनी ने साढ़े चार सौ, पाँच सौ परसेंट ऑलरेडी रिटर्न दे चुकी है। अब समझते हैं कि कंपनी का जो लाइफ टाइम हाई है, लाइफ टाइम हाई है वो है फोर सिक्सटी फाइव, फोर सिक्सटी नाइन का, और कंपनी अपने नज़दीक के लाइफ टाइम हाई के नज़दीक में ट्रेड कर रही है। हमने एक केस स्टडी देखी थी कि लाइफ टाइम हाई जो स्टॉक ब्रेक करते हैं उन्हें क्यों बाई करना चाहिए। अब ये समझने की कोशिश करते हैं कंपनी का क्या बिजनेस है और फाइनेंशियल्स कैसे लगते हैं। कंपनी एक स्टील कंपनी है, आयरन एंड स्टील प्रोडक्ट में। अब देखते हैं कंपनी जो है वो है एक हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ की कंपनी, जो स्टॉक का पी है वो है सेवन पॉइंट एट सिक्स परसेंट का। और अगर हम लोग बात करें इंडस्ट्री पी की तो इंडस्ट्री पी है 16.2 का, तो इंडस्ट्री पी से 50% डिस्काउंट में मिल रही है कंपनी। बात करें हम लोग करंट प्राइस की तो 452 का है, जो बुक वैल्यू है वो है 264 रुपीज़। तो अपने बुक वैल्यू से ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो गुना है, दो गुना से भी कम महंगी है। अगर हम लोग कंपेयर करें स्टील कंपनी दूसरी टाटा स्टील और दूसरी कंपनीज के बारे में तो वो बहुत ही ज़्यादा महंगी है। अब यहाँ पे अगर हम लोग समझने की कोशिश करें कि जो कंपनी में कर्जा है वो बहुत ही कम है, 173 करोड़ का है। नहीं तो आइडियली जितने भी स्टील कंपनीज हैं उसमें कर्जा बहुत होता है, तो यहाँ पे देखा जाए तो डेप्ट कंपनी में कम है और ये फेवरेबल है। एक फाइनेंशियल रेशो वन इस टू वन के नीचे है, मतलब 1.15% है, तो ये अच्छी चीज़ है। कंपनी में जो प्रमोटर की holding है वो मेजर है 64.7% की, और कंपनी में एक प्रमोटर्स ने अपनी एक भी होल्डिंग प्लेज नहीं रखी है, गिरवी नहीं रखी है। ये भी कंपनी के लिए एक फेवरेबल चीज़ है। अब देखें कि कंपनी के फाइनेंशियल सेल्स कैसे हैं और क्या कर रहे हैं, तो देखें तो कंपनी Expect good quarter result expect कर रही है। कंपनी का जो जो डिविडेंड से है वो थोड़ा सा लो है। कंपनी के बारे में हम समझने की कोशिश कर रहे हैं सेल्स में, तो सेल्स ये देख सकते हैं 386 करोड़ का सेल्स था सितंबर 2018 में, सितंबर 2019 में वो घट के हो गया 3300 करोड़। और ये देख सकते हैं कि अभी है 390। ये क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे हम लोग देख रहे हैं एक्सपेंसेस, सेल्स का ग्रोथ देख सकते हैं। जो सेल्स ग्रोथ है वो जून 2021 को जून 2020 से अगर कंपेयर करें तो 221, 222% प्लस है। तो ये देख सकते हैं कि लॉकडाउन के बाद कोविड के एक कंपनी ने एक अच्छा, अच्छा स्ट्रेंथ दिखाया है और अपने सेल्स को वापस कंटिन्यू बेहतर बनाया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो 23%, 27%, 25% कंपनी अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रखी हुई है, जो बहुत ही बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट मार्जिन है। इंटरेस्ट की बात करें तो कंपनी ने अपने कर्जे को बढ़ाया है। ये देख सकते हैं पहले ये 1 करोड़ का ब्याज दे रही थी, अब ये देखें तो 3 करोड़ का ब्याज दे रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट ये देख सकते हैं कि किस तरीके से सिंगल डिजिट था जून 2020 में, फिर ये डबल डिजिट हुआ 45, 60, 76, 70 करोड़। तो ये देख सकते हैं कि पहले 45 करोड़, अभी 60 करोड़, 76 करोड़ और 70 करोड़, बहुत बेहतरीन तरीके से प्रॉफिट बढ़ा हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी आप देख सकते हैं कि पहले ये 5 रुपया, 7 रुपया, 10 रुपया था, मगर अब ये 17 रुपया और 16 रुपये के नज़दीक में चल रहा है। तो ये भी एक अच्छा संकेत है। सेल्स की बात करें तो सेल्स मार्च मार्च 2006 से बात करें तो ये फोर फाइव फिफ्टी सेवन करोड़ का था, और अभी ये बढ़ के मतलब ऑलमोस्ट कंपनी ने डबल किया है अपने सेल्स को, 1188 करोड़, 1188 करोड़ का सेल्स किया है। सेल्स का भी ग्रोथ देख सकते हैं कि 59% ग्रोथ किया, फिर 7%, फिर 14%। अभी ये देख सकते हैं कि इस साल में कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है कंपेयर करें अगर लास्ट ईयर से तो उतना बेहतर नहीं है। अब बात करते हैं हम लोग ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हम लोग देख सकते हैं कि अगर सेल्स कांस्टेंट है, नहीं बढ़ रहा है, मगर प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है तो कंपनी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकती है। ये एग्जांपल्स हमको नीचे देखने मिलेंगे। पहले कंपनी 17% प्रॉफिट मार्जिन लेती थी, फिर 15%, 16%, अब मार्च 2021 में कंपनी ने 22% प्रॉफिट मार्जिन लिया है। तो ये देख सकते हैं इस 22% प्रॉफिट मार्जिन लेने का एक आपको एक देखने मिलेगा फाइनेंशियल्स में। अब यहाँ पे हम लोग देखें मार्च 2020 में तो जो सेल्स था वो था 1199 करोड़, 1199 करोड़, और यहाँ पे देखें तो जो सेल्स मार्च 2021 में रिपोर्ट किया है वो है 1188 करोड़। मगर प्रॉफिट मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन बढ़ने की वजह से आप देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिट में कितना बड़ा एक डिफरेंस हमको देखने मिल रहा है। जो मार्च 2020 में 137 करोड़ था और सेल्स कम होने के बाद भी यहाँ पे देखें तो 190 करोड़ है। तो ये देख सकते हैं कि प्रॉफिट मार्जिन बढ़ा हुआ है कंपनी का और कंपनी की ये फाइनेंशियल्स में हमको देखने के लिए मिल रहा है।
कंपाउंडिंग ग्रोथ देखें तो 131 परसेंट का है और सीएजीआर देखें तो 108 परसेंट का है ईयर ऑन ईयर। अब समझते हैं शेयर कैपिटल क्या है। शेयर कैपिटल कंपनी ने घटाया है कि मतलब इक्विटी शेयर का जो उनका पर इक्विटी शेयर है वो बढ़ जाए। बोरोविंग देखें तो पहले जीरो थी, कंपनी ने 173 करोड़ का बोरोविंग फ्रेश किया है 2021 में। उसके साथ हम लोग ये देख सकते हैं कि operating profit cash from operating activity से जो प्लस है उनका कैश फ्लो और ओवरऑल ये माइनस थ्री में है, तो एक एक कंसर्न का विषय है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कहें तो ये डबल डिजिट है, ये देख सकते हैं मार्च 2017 में 27 परसेंट, उन्नीस परसेंट, बीस परसेंट, अठारह परसेंट और अभी ये तेईस परसेंट है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। डेटर डेज देखें तो कंपेयर करें दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अठारह के साथ तो डेटर डेज कम हुए हैं। पहले debtor days one thirty five, one zero two, eighty, seventy two, अभी ये सेवेंटी सेवन है, मतलब जो डेटर्स हैं वो सत्तर दिन में पैसा दे देते हैं ऑन एन एवरेज। प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर 64.71 परसेंट की holding है। प्रमोटर ने अपनी holding बिल्कुल भी घटाई बढ़ाई नहीं है। ये हमको देख, देखने मिल सकता है कौन कौन से प्रमोटर हैं जो इन्वेस्टेड है। सबसे अच्छी चीज़ कंपनी में एक दिखती है कि एफ आई एस ने, एफ आई एस ने अपनी holding पहले से बढ़ाई है, जो पहले 1.94 परसेंट थी, अब वो बढ़ के 2.39 परसेंट, टू पॉइंट टू नाइन परसेंट हो चुकी है। उसी तरीके से डी I S ने भी holding बढ़ाई है। ये देख सकते हैं D S P small cap fund, उन्होंने अपना holding किस तरीके से बढ़ाया इस कंपनी में। 1.87 परसेंट था पहले मार्च 2018 में, से माफ़ करना सितंबर 2018 में, अब ये बढ़ के हो गया 8.60 परसेंट। तो कितना भरोसा दिखाया है डीएसपी स्मॉल कैप फंड ने इस कंपनी के ऊपर। तो ज़रूर इस कंपनी के बारे में आप अपने Financial advisor से कंसल्ट करके Investment करें। ज़्यादा जानकारी के लिए हमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं ऊपर दिए गए हुए नंबर पे। इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी ऐसी बेहतरीन कंपनी समझ सकें। चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।